नमस्कार दोस्तों, आज के स्टॉक लर्निंग में लोग जानेंगे एक ऐसी कंपनी को जो छोटी सी कंपनी है, बीएसई के अंदर वो छोटी सी कंपनी के अंदर आती है और इसका मार्केट कैप करीब करीब 50 करोड़ से नीचे का है। 50 करोड़ का मार्केट कैप से नीचे का आंकड़ा है और हमें एक कुछ ऐसे चीज़ हम आपके साथ लेके आए हैं जहां कंपनी ने कहा है कि हमारे पास अभी रिसेंटली की बात, तुरंत की बात कर रहा हूँ, जहां पे इनके पास करीब 34 लाख का एक ऑर्डर मिलता है और इसके बेसिस पे कहाँ से मिलती है, कहते हैं top institutional supplier company to the United State of America USA से इनके पास एक ऑर्डर मिलता नज़र आता है और जो कि यूएसडी डॉलर चालीस हज़ार डॉलर के अंदर मिलती है। एक अपनी प्रोडक्टिविटी को लेकर के जो कंपनी इसमें कामकाज करती है, कंपनी का कामकाज है, कहते हैं नेशनल एक्सपोर्ट ऑर्डर है जो कि एग्रीगेट्स 34 लाख का है, leading the institutional supplier to the United State of America. और ये कहती है कि करीब अप्रॉक्स 4.5 करोड़ का ऑर्डर था। Company has a successfully manufactured in the shift order किया था वर्थ अप्रॉक्सीमेटली थ्री तीन करोड़ के आसपास का, जो कि करने वाली है। कहती है जो 3 करोड़ का ऑर्डर करने वाली है, the balance order as the expected, जो बैलेंस बचा हुआ 1 करोड़ 50 लाख का, उसमें कहती है शिफ्ट इन द 30 अक्टूबर तक ये करने वाली है। ये कहते हैं कि यूएस एफडीए से इनके पास जो था उसमें उन्होंने कहा है और ये कहा कि यूनाइटेड स्टेट्स से हमारे पास company expect monthly order worth करीब 1.5 करोड़ का मंथली ऑर्डर आएगा, जो कि एनुअली ऑर्डर वर्थ हो जाएगा करीब 18 करोड़ का। तो मतलब कंपनी के लिए कुछ नई पहल नज़र आती है। कंपनी मेडिकल सेक्टर की कंपनियां हैं और इनके पास ये देखा जाए तो ये क्या हेल्थ केयर वाली प्रोडक्टिविटी पर काम करती है। कहते हैं हमारे पास body care, hair care and the skin care के अलावा देखना देखने को मिलती है कि fragrance and the health care, oral care हिसाब से इनका कम्बोज और बेचती है। इसका कुछ ब्रांड्स भी हैं इनके पास, जिसके ब्रांड के साथ साथ कहते हैं कि स्टे हमारे पास ब्रांड के साथ क्लाइंट भी हमारे पास जिनको हम सप्लाई करते हैं, जिसमें ग्रेसेस हैं, ये कुछ क्लाइंट की लिस्ट उन्होंने साथ शेयर किया है। कंपनी काफ़ी छोटी सी है और छोटी सी कंपनी में यदि हम चार्ट का आकलन करके देखें तो चार्ट पिछले एक साल में या 3 साल में या पिछले 5 साल के चार्ट को हम देखें तो लगातार स्टॉक ने एक अच्छी ऊंचाइयों पर पहुंचा है। ऐसा नहीं जो मैं किसी ऐसे स्टॉक की चर्चा कर रहा हूँ जहाँ पे कुछ पेनी स्टॉक ऐसे होते हैं ना जहाँ पे आपको ऊपरी सतह पे ले जाती है ट्रेडर्स पार्ट को और वहाँ पे आपको गिरा आपके गिरा देती है, फिर आकर बिकवाली का प्रेशर होता है। तो यहाँ पे इस तरह की चीज़ें देखने को नहीं मिली, जबकि इसमें बल्क ट्रेड तो काफ़ी होता रहता है क्योंकि छोटी सी स्टॉक है तो बल्क ट्रेड तो होती रहती है। लेकिन इसमें देखा जाए तो 12 सितंबर को भी बल्क ट्रेड हुआ था, सेल्स की ऑर्डर हुई थी, बाइक का ऑर्डर भी हुआ था इसमें विक्रम कुमार, करण जाज, एच यू एफ ने किया था इनको।
तो चलिए आज इस स्टॉक के प्रति जानने के प्रयास करेंगे, जो फिलहाल ये कह सकते हैं कि पिछले एक साल या पिछले पाँच सालों में इस कंपनी ने करीब 500 परसेंट की जंप दिया है। स्टॉक की प्राइस काफ़ी छोटा सा है, चौबीस पच्चीस रुपये का स्टॉक की प्राइस है। और लेटेस्ट सेंटीमेंटल की तरफ हमने देखा ही, इसके पास कुछ ऑर्डर की बात किया था और ऐसा चलते रहता है मार्केट में लेटेस्ट सेंटीमेंटल। अब कहती है इसको लेकर के करंट प्राइस चौबीस का है, बुक वैल्यू दस रुपये का है, इंट्रिंसिक वैल्यू के बारे में कहती है कुछ भी नहीं है। मतलब ये कह सकते हैं इस कंपनी को लेकर के जो एसेट्स की कोई ज़्यादा वैल्यूएशंस नहीं है। इसे कुछ डिमेरिट भी देखेंगे, आखिर इसका डिमेरिट क्या है और मेरिट्स के साथ क्या कहना चाहती है इनकी फाइनेंशियल पोजीशंस को लेकर के, जहाँ चौंतीस लाख का ऑर्डर मिल जाता है, कई सारे करोड़ का, अठारह करोड़ का ईयरली इनका हो सकता है टर्नओवर एक जगह से मिल जाए। जबकि स्टॉक में यदि आप आकलन ये करें कि देखें जो जो बाकी दुकानें हैं इसी तरह की कंपनी का, जो पर्सनल केयर और किसको लेकर के हेयर केयर और इस तरह की प्रोडक्टिविटी बनाती है, जो प्रोडक्टिविटी की हमने बात किया था अभी, वहाँ पे कहते हैं कि चौंतीस लोगों की भीड़ है दुकानों पे, इनकी दुकानों पे तीन सौ इक्कीस लोगों की भीड़ है। मतलब मार्केट में ये सोचिए, एक दुकानें पे बड़ी खचाखच भीड़ है और एक पे बिल्कुल नॉर्मल खाली से पड़ी हुई है। अभी खचाखच भीड़ के पीछे कारण क्या है? खचाखच भीड़ के बाद या तो या तो इनकी क्या होगी, या पे सामान्य सस्ते मिल रही होगी या कुछ अच्छी क्वालिटी के सामान होंगे। चलिए इन दोनों का आकलन करते हैं। अच्छी चीज़ें के सामान्य से क्वालिटी के बारे में ये पता चलता है कि यहाँ पे अर्निंग पर शेयर कहता है आठ पैसे का, दस रुपये के फेस वैल्यू पे आठ परसेंट की, आठ परसेंट की अर्निंग करती है ना सर, आठ परसेंट की अर्निंग करती है। नहीं, यदि दस परसेंट भी करता है तो एक रुपया हो जाएगा ना। ये काफ़ी न्यूट्रल करती है, मतलब जीरो पॉइंट जीरो कहते हैं जीरो पॉइंट एट परसेंट के आसपास की अर्निंग करती है। और इसके पीछे जो मार्केट में भीड़ खड़ी वो काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। अभी ये नहीं कह सकते स्टॉक का पी कम है, स्टॉक की पोटेंशियल क्या क्या, क्या कहती है। प्राइस टू बुक वैल्यू ज़्यादा नहीं बढ़ा, लेकिन वो दोगुने के आसपास बढ़ा। मतलब यहाँ पे भीड़ काफ़ी ज़्यादा होने के बाद भी अभी तक प्राइस उतना तगड़ी जंप नहीं किया, जब तक हायर टू हायर इसमें तीस रुपये तक ये प्राइस गई थी, फिलहाल चौबीस पे ट्रेड कर रही है और ये तेरह रुपये तक की बॉटम को उन्होंने बेस लिया था। अब इनकी क्वालिटी के पीछे देखें तो ये कहती है कि इनके पास जो क्वालिटी थी वो तो जीरो पॉइंट जीरो एट का निकल गया। अब इनके पास जो बाकी चीज़ें थी वो दुकानों पे, वहाँ पे डेट टू इक्विटी के बारे में कहते हैं कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं हो। और यहाँ पे करंट रेशियो थोड़ा सा ज़्यादा कहता है। अब इसका क्या मायने है, इसके लिए हम क्या करेंगे, रिकन्सलेशन करेंगे कंपनी को, इसकी बैलेंस शीट और पीएल को आपस में, क्योंकि यहाँ और यहाँ दोनों से आपस में यहाँ पे एक बड़ा गहरा संबंध है। हो सकता है कंपनी यहाँ पे कुछ बड़ी चीज़ को बुक कर दिया हो लेकिन पैसा ना आया हो, और एक्सपोर्ट करती है, एक्सपोर्ट का पैसा डूब गया हो, ऐसा कुछ हो। जहाँ प्रमोटर्स केवल तीस परसेंट बचे हुए हैं प्रमोटर्स होल्डिंग के अंदर, छोटी सी कंपनी है और आरओसी कहती है छः परसेंट का, आरओई कहती है केवल एक परसेंट के आसपास।
नंबर ऑफ शेयर भी करीब दो करोड़ का है और मार्केट फिलहाल चालीस करोड़ के आसपास की मार्केट कैप के साथ काम करती है। कंपनी उन्नीस सौ बिरानवे में बनी थी in the Veer health care limited, formerly नाम इसका नियातीज लीजिंग था। इसका नाम समझ में नहीं आता, पहले इसका नाम नियाती लीजिंग था, बाद में इन्होंने हेल्थ केयर में आई। Engage in the business of the trading and the manufacturing and the marketing research based Ayurvedic product. क्या था? आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है इनके पास, जो आयुर्वेदिक प्रोडक्ट में कह सकते हैं कि पतंजलि एक पतंजलि बैद्यनाथ जैसी कंपनीज भी इनके टक्कर में हो सकती हैं। तो क्या इसको कंपेयर वहाँ से किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा? देखिए, इसको कंपेयर करने के लिए कहते हैं कि टोरेंटो फार्मास और द अजंताज प्रिंट फार्मा अजंताज और ग्लैंड्स फार्मा से इसको कंपेयर किया जा रहा है। और लगता है कि यदि आयुर्वेदिक प्रोडक्ट ही बनाती है तो शायद मुझे लगता है कि इनको किसी और कंपनी से कंपेयर करना चाहिए, वो बेटर हो सकता है, जैसे कि पतंजलि हो, इसके अलावा यदि देख बैद्यनाथ हो या फिर और भी कंपनियां जो कि आयुर्वेदिक्स में ही कंपनी कामकाज करती है। चलिए कोई बात नहीं, फिलहाल यहाँ पे इन सभी कंपनियों के लिस्ट में देखें तो सबसे ज़्यादा यदि किसी दुकानों पे भीड़ नज़र आती है तो ये छोटी स्टॉक जो चौबीस रुपये का है उस पर भीड़ है तीन सौ बीस लोगों की भीड़ है, बाकी दुकानों पे एवरेज कहते हैं चौंतीस लोगों की। अब इसके पीछे कुछ कारण को समझने के प्रयास करते हैं कंपनी को लेकर के, जो आखिर प्रोडक्टिविटी को लेकर के आखिर प्रॉफिट सेल्स कितना बनाती है, जो कि बीएसई में लिस्टेड है। और बीएसई में लिस्टेड है तो बीएसई में कोई सेंटिमेंटल कहता है कहता है फिलहाल ऐसा तो देखने को नज़र नहीं आ रहा। जबकि वॉल्यूम की तरफ हम नज़र डालें तो वॉल्यूम को लेकर क्या कहती है, वॉल्यूम को लेकर कहती है कि काफ़ी ज़्यादा नहीं, वॉल्यूम नहीं था। जब भी वॉल्यूम आई है मार्केट में इसको, तब भी मार्केट को उछाल लेके आई है। और जब वॉल्यूम न्यूट्रल के आसपास ही था मार्केट में सस मतलब साइडवेज भी कामकाज किया। चलिए क्वार्टरली रिजल्ट तरफ डालें तो ये समझ में आई कंपनी को लेकर के इनका सेल्स क्या कितना है, पूरे के पूरे क्वार्टर ऑफ क्वार्टर सेल्स में दो करोड़ का सेल्स करती है और वाई ओ वाई के बेसिस पे कहते हैं कि साढ़े तीन करोड़ से सीधे ढाई करोड़ दो करोड़ पे आ करती है, क्योंकि पिछले पीरियड से भी यहाँ पे गिरावट देखने को मिलता है। <clears throat> हो सकता है मैं मान लूँ जो जून वाले में थोड़ा सा सेल्स कम हुआ हो, तो जून में यहाँ पे देखिए सेल्स तो बढ़ा था, क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे बेसिस पे जून में यहाँ पे सेल्स बढ़ा था नियर अबाउट जैसे आसपास था। जून में यहाँ पे सेल्स इनसे सितंबर से ज़्यादा था। तो क्या कहते हैं इसको, जहाँ ऑपरेटिंग प्रॉफिट कंपनी के पास कुछ बचा नहीं है, न्यूट्रल से भी नीचे चला गया, धरातल में एक परसेंट गिरता नजर आया। जब ये आया तो अदर सोर्स ऑफ इनकम इनके पास क्या कहती है करीब छत्तीस लाख का, और प्रॉफिट नेट प्रॉफिट कहता है करीब बारह लाख का। दो करोड़ के बिजनेस में बारह लाख प्रॉफिट मतलब छः परसेंट का सीधा सीधा क्या हुआ, नेट प्रॉफिट मार्जिन बन गया। ठीक है, इससे पहले इनका नुकसान था और इससे पहले देखा गया तो यहाँ पे करीब चौंतीस करोड़ का, चौंतीस लाख का प्रॉफिट बनाती थी। मतलब कह सकते हैं जो आ, दस परसेंट ग्यारह, ग्यारह या तैंतीस, ग्यारह परसेंट के आसपास की यहाँ पे नेट प्रॉफिट मार्जिन थी और यहाँ पे केवल छः परसेंट के आसपास की निकल के रह गई। इन दोनों का यदि हम परसेंटेज आकलन करके देखें, इसके बारे में कहती है जो इनका हुआ क्या, इनके बारे में देखा गया तो ये कहती है कि चौंतीस जो चौंतीस परसेंट से गिरावट होती है रिवेन्यू के अंदर, जबकि ऑपरेटिंग भी करीब तीन परसेंट गिरती है। और इसकी बेसिस पे जो बाकी जो चीज़ें थी नेट इनकम से लेकर के नेट प्रॉफिट मार्जिन तो छियासठ परसेंट से लेकर के पैंतालीस परसेंट तक गिर जाती है। इनके लिए क्या कहता है, इनके लिए कहता है वाई वाई में गिरावट थी और जबकि क्यू और क्यू के हिसाब से भी गिरावट थी, उसका आंकड़ा तो देता नहीं है, उसके लिए हम कुछ और भी समझने का प्रयास करते हैं। यदि कुछ पीपीटी होगा तो सर पीपीटी में कुछ अच्छे प्रेजेंटेशन के साथ होगा तो शायद बेटर सब साबित हो सकता है कि निवेशक को समझने के लिए। एज ए निवेशक देखूँ जाऊँ तो सेल्स को लेकर देखें तो सेल्स को लेकर कहती है कंपनी का, छोटी सी कंपनी है, पूरे एक साल में तेरह करोड़ का सेल्स करती है। चलिए अच्छी बात है, यहाँ पे उन्होंने सेल्स तो लगातार बढ़ी है, sales year and year basis पे इनका थोड़ा सा बढ़ती नजर आई है, लास्ट बारह महीने में थोड़ा सा गिरावट दर्ज करती है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट नियर अबाउट कह सकते हैं थोड़ा सा सस्टेन करती है, पिछले पीरियड से जो गिरावट वाला सिचुएशन था या कम था उससे थोड़ा सा उछलती कूदती नियर अबाउट सस्टेन करती है, कोई बात नहीं। प्रॉफिट के तरफ देखें तो कहते हैं कि सोलह पंद्रह लाख का प्रॉफिट बारह महीने में इकतालीस लाख का प्रॉफिट उन्होंने बनाती है। तो ये कह सकते हैं दो तेरह करोड़ के हिसाब से इतना तेरह तिया उनचालीस, तीन परसेंट, तीस परसेंट, तो ये कह सकते हैं कि तीस परसेंट के आसपास नहीं, ये तेरह करोड़ के आसपास से देखा जाए तो तीन परसेंट इतना तीस परसेंट के आसपास बनती है प्रॉफिट। चलिए तीस परसेंट वहाँ पे क्या बनता है बनाता है दोस्तों, मैं कोई कैलकुलेटर लेके नहीं बैठा हूँ, जो जैसे हमारी कैलकुलेशन आती है वैसे ही एक ओवरली तरीके से हम समझता हूँ। और तीस परसेंट के आसपास कहती है, मैं राउंड ऑफ लेता हूँ उसको। यहाँ पे आकर के फिर पंद्रह लाख का प्रॉफिट बना बुक करती है, जिसके बेसिस पे यहाँ देखने को मिला तो ई पी एस जो अच्छी तगड़ी थी यहाँ पे वो आकर के सीधे के सीधे डिप चली गई। तो डिप गई तो मार्केट में जो भीड़ पहले से खड़ी हुई थी वो भीड़ तो हटी नहीं, इसीलिए वहाँ पे भीड़ क्या हुआ, भीड़ पहले से ज़्यादा देखने को मिली, जो कि तीन सौ इक्कीस लोगों का भीड़ कहता है। मैं लोग इसलिए कहता हूँ क्योंकि ये एक दुकान से लेकर के मार्केट की चीज़ों को आपको समझना वहाँ आसानी होगा। जब मार्केट में एक वर्चुअल दुकान, जिसको वर्चुअल दुकान कहते हैं, और एक मार्केट की फिजिकल दुकान में कितना डिफरेंस कहती है। ऐसे ईयर बेसिस पे देखें तो इसके बारे में कहते हैं कि इनका जो रेशियो रिवेन्यू का था वो उसमें कुछ चेंज हुआ नहीं, लेकिन बाकी सारी चीज़ों में गिरावट ही देखने को मिला। मतलब इसको ये कह सकते हैं कि या, या तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे या पिछले साल के सेम क्वार्टर से और पिछले लास्ट क्वार्टर से भी कुछ बड़ी परफॉर्मेंस लेवल नहीं बनी।
अब आते हैं बैलेंस शीट की तरफ, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने बुक किया करीब करीब कह सकते हैं कि प्रॉफिट को बुक करती है करीब करीब इकतालीस लाख, मतलब तीस परसेंट के आसपास। इसके पीछे कुछ कारणों को देखें, क्योंकि ये बैलेंस शीट को भी जानना हमें ज़रूरी है, इसलिए हमने इसका फार्मूलाज का यूज़ किया आर टू आर को, जो, जो कि यहाँ पे मोस्टली हम क्या करते हैं रिकन्सिलेशन की बात करते हैं, एक दूसरे डेटा को चेक करते हैं, साथ में चार्ट का आंकड़ा भी देखते हैं, आखिर चार्ट का जो परफॉर्मेंस लेवल रहा वो क्या ऐसी लेवल से कामकाज करती नजर आई या कुछ उनका अलग संकेत करता, क्योंकि दोनों डिफरेंट मार्केट्स हैं। अब आते हैं इसको, इन दोनों डिफरेंट मार्केट को एक में हम कंबाइन करते हैं, जिसको कहते हैं हम टेक्निकल ट्रेंड की बात हम करते हैं। बाकी हमें एज ए LEARNER इसको हम समझने की प्रयास करते हैं यदि कोई नए हैं तो। अब इसको समझिए, यदि हम बैलेंस शीट के फिगर को देखें तो बैलेंस शीट के फिगर में क्या होने नजर, इनका इन्होंने कैपिटल बिल्डअप किया था यहाँ, मतलब ये समझ में आई जिन्होंने क्या किया, कैपिटल लगातार बढ़ाए रहे, कैपिटल लगातार बढ़ाए तो उनका रिजर्व कहाँ गया, इनका रिजर्व तो कुछ देखने को मिलती नहीं है, रिजर्व तो काफ़ी डाउन चला गया। रिजर्व का हुआ क्या, क्या उन्होंने कुछ इन्वेस्टमेंट किया, कुछ ऐसा किया, क्या नहीं किया, क्या किया। तो इसमें देखिए, यदि मैं इसको इन्वेस्टमेंट पार्ट की तरफ देखें तो इन्वेस्टमेंट पार्ट में क्या कहती है, ये तो ये कहता है कि ग्यारह करोड़ जो कि गिरता नजर आया। बातें उधार को लेकर के, और उधार में एक रिस्क फैक्टर भी बनती है। उधार की तरफ देखिए तो ये कहता है इनके पास उधार पड़ा हुआ है चार करोड़। अब यहाँ पे एक बड़ी चिंता की बात हमें लगता है बिजनेस को लेकर के, बिजनेस को समझने को लेकर, जो इनकी खुद की चार करोड़ की अभी उधार पड़ा हुआ है, इस चार करोड़ के उधार के बेसिस पे यदि हम इसका देखें तो कहती है तेरह करोड़ के आसपास ये कहता है, क्या कहता है। और यहाँ पे जो हमने नेट प्रॉफिट का पार्ट लिया था ना, वो बेसिकली गलत पार्ट था। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए, मैं इसको परसेंटेज का कैलकुलेशन करता हूँ, ठीक है, क्योंकि एक बार हम कैलकुलेटर भी ओपन करता हूँ और उसको भी लेने का प्रयास करता हूँ। अब यहाँ पे क्या कहता है, करीब कहता है जो तीन करोड़ चार करोड़ मान लेता हूँ, चार करोड़ का इनका अपडेटेड पड़ा हुआ है और तेरह करोड़ के आसपास का इनका निकल के आता है आ, क्या टोटल सेल्स, चार करोड़ डिवाइडेड बाय तेरह करोड़, ये कहता है नियरली इनके पास जो मार्केट में उधार पड़े हुए हैं तो तीस परसेंट के आसपास देखने को, और वहाँ पे चार परसेंट के आसपास प्रॉफिट बुक करता है।
अब इसके हिसाब से देखें तो इकतालीस लाख यहाँ पे कहता है, और मार्केट में कितना पैसा था, चार करोड़ का, मतलब ये दस गुने मान लो उसका, दस गुना टेन एक्स मान लेते हैं, मतलब जितना इन्होंने सेल्स बुक प्रॉफिट बुक किया उससे कई गुना उनका मार्केट में लगा हुआ है पैसा। चलिए ऑर्डर पे ऑर्डर आती है, कोई बात नहीं, कोर्ट का सिचुएशन है, छः महीने में पैसा आता होगा। तो आखिर इनकी निवेशक ये क्या कहते हैं जिनके पास पैसा आता है तीन महीने के बाद, मतलब उसको चार महीने मानते हैं रिस्क फैक्टर। इसमें हमें दो तरह की रिस्क फैक्टर देखने को मिली इस कंपनी को लेकर के। पहली बात तो यहाँ पे ये देखने को मिलती है जो इनका चार महीने का टाइम फ्रेम था ये थोड़ा सा हायर कहती है, और हो सकता है एक्सपोर्ट की सिचुएशन में थोड़ा सा तीन चार महीना लगता होगा, कोई बात नहीं। लेकिन यदि इसका हम प्रॉफिट को डेटर की तरफ रेशियो करके देखें तो कहाँ चालीस लाख से चार करोड़ की आपकी रिस्क है, और चार मतलब आप दस परसेंट ही अपने पास पॉकेट में पैसा भी नहीं आया आपके पास, और दस परसेंट के आसपास आपकी क्या बनती है टोटल डेटर्स के रेशियो के। अब एक चीज़ देखिए इस कंपनी को लेकर के कुछ हम और सेंटीमेंट की तरफ चलते हैं और ये देखते हैं कंपनी को लेटेस्ट कुछ फिलहाल की अपडेट की तरफ। तो अवार्ड मिलता नजर आया, बारह तारीख को भी अवार्ड मिला था और तेरह तारीख उन्होंने प्रेस रिलीज करके बताई है। अब बारह तारीख को कौन सा अवार्ड मिला इनको, सेम अवार्ड था या कुछ दूसरा अवार्ड था? कहती है export order from the existing U S customer, U S customer से वही मिला जो कि कहती हैं कि इनके पास इकतीस दस तक का ये पैंतीस तीन लाख पचास हज़ार यू एस डी डॉलर का मिला। और इसके बेसिस पे इनके पास क्या था, करीब तीन सौ दो सौ चौरानवे लाख का अप्रोक्सीमेटली इनके पास ये मिलता है। अब मुझे एक बात समझ नहीं आती, टोटल यदि आप इसको देखें ये दोनों एक ही चीज़ था ना, वही दोनों एक ही चीज़ देखने को तैंतीस लाख के आसपास का इनका ऑर्डर मिलता था, वही एग्जिस्टिंग कस्टमर से तैंतीस लाख का ऑर्डर मिला। अब आते हैं इसको ज़रा और एक नज़र डालते हैं कॉर्पोरेट एक्शन तरफ, कंपनी का कॉर्पोरेट एक्शन क्या कहता है इसको लेकर। यहाँ पे दो हज़ार तेईस में कंपनी ने बोनस इशू दिया था, कंपनी ने बोनस इशू दिया था दो हज़ार तेईस के अंदर, एक के बदले एक शेयर दिया था अपने निवेशकों को। और रिसेंटली ये देखा गया कि अपनी स्टैंडर्ड प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट मार्जिन में इन्होंने उछाल बनाई है compare to the other other पिछले पीरियड से। कंपेरिजन के लिए यहाँ पे डॉक्टर रेड्डी और जेनिथ जैसे जेनिथ हेल्थ केयर जैसे कंपनीज को कंपेयर किया जा रहा है। निवेशकों की तरफ देखें तो निवेशकों की बार में यहाँ पे ये आती है जो कंपनी के पास तीस परसेंट निवेशक और पब्लिक के निवेशक की बात करें तो करीब सत्तर परसेंट मान लेता हूँ। और सत्तर परसेंट के बाद मार्केट में ये देखिए जो मार्केट में नई निवेशक यहाँ पे लगातार आते नज़र आते हैं। ये मैं इसकी बात क्यों करता हूँ पता है, यहाँ पे ये समझ में आती है कि निवे-, निवेशक की जो लिस्ट उस टाइम पे थी उसका लिस्ट आउट ये कहता है कि दस हज़ार ग्यारह हज़ार के आसपास होंगे, अब ये समझिए दस ग्यारह हज़ार लोग यदि होंगे, आज के टाइम की बात करूँ तो उनके निवेशक को मिला क्या। उससे पहले एक नज़र डालिए हम वहाँ पे एनालिसिस पार्ट पे। उससे पहले भी हमने एक पार्ट्स को छोड़ा था, वो बैलेंस शीट की वन पार्ट था जहाँ पे परसेंटेज को देखने का, यहाँ पे क्या कहते हैं, यहाँ पे गिरावट का सिचुएशन था। यहाँ बढ़ती है, यदि एसेट्स बढ़ती है ग्यारह परसेंट तो उसके छः गुना, यदि उनसे ज़्यादा पाँच सौ परसेंट क्या बढ़ती है कि लायबिलिटी बढ़ जाती है। ये इसके लिए एक सेंटिमेंटल्स का जहाँ पे लायबिलिटी काफ़ी बढ़ती नजर आई। एनालिसिस में कहते हैं ऑलमोस्ट डेट्स फ्री है, छोटी कंपनी में ऑलमोस्ट डेट्स फ्री देखने को मिलती है। होल्डिंग्स लो है, तीस परसेंट के आसपास है। रिटर्न थोड़ा सा लो कहती है एवरेज से। जहाँ पे इनके पास अदर इनकम भी है जो कि एक करोड़ के आसपास, ये इकतालीस लाख तो प्रॉफिट बुक करती है एक साल में, उसमें भी इनके पास अदर सोर्स ऑफ इनकम भी करीब डेढ़ एक करोड़ उन्नीस लाख का बनता था। क्या उन्होंने प्रॉफिट बनाया, क्या नहीं बनाया। इसके अलावा इनकी जो टाइमिंग फ्रेम था इसको लेकर के, डेटर्स डे को लेकर के ये लगातार बढ़ी, मतलब इनके लिए रिस्क फैक्टर बना। और तीन साल में इनका जो होल्डिंग था वो लगातार इन्होंने घटाया है अपनी पोजिशन। प्रमोटर से प्रमोटर प्रमोटर अपनी पोजीशन क्यों बेच रहे हैं यहाँ से, ये भी कई बार कुछ सवाल बन जाते हैं दिमाग में। तो आज की लर्निंग में हमने इस पार्ट्स को समझने का प्रयास किया। अब आती है टेक्निकल पॉइंट को लेकर। अगर टेक्निकल पॉइंट कहता क्या है, ठीक है, टेक्निकल पॉइंट है, मैं कुछ कोई इंडिकेटर की यूज़ नहीं करता हूँ। यहाँ पे देखिए केवल केवल ये यहाँ पे वॉल्यूम को, ये वॉल्यूम बिल्कुल साइलेंट बैठी है, ये वॉल्यूम बिल्कुल साइलेंट बैठी है। जिनके पास होल्डिंग होगा वो इंटरेस्टेड नहीं है कि मार्केट में वो चढ़ती बढ़ती प्राइस रहती है। अब आज के साथ देखा जाए फिलहाल कहते हैं कि लोअर टू लोअर को हम हमेशा क्या कहते हैं, हम क्या रूल कहता है लोअर टू लोअर को अब सपोर्ट लेवल मान लो। इस प्राइस पे कई बार वो अपनी बेस बनाई है, और यदि ज़्यादा बेस बनाए तो फिर धरातल में जा, जा चली जाएगी ना। और हायर टू हायर को हम इसको मानते हैं रेजिस्टेंस। बेसिकली कुछ होता नहीं है, हायर कभी तोड़ सकता है, लोअर कभी टच तोड़ सकता है। ये सब के सब डिपेंड बनता है कहाँ पे, मार्केट की वॉल्यूम को लेकर, वॉल्यूम और मार्केट में इंटरेस्ट को लेकर। मार्केट में इंटरेस्ट क्या, यदि सभी के सभी आके बेचने चालू कर दिए तो कोई ना कोई खरीदने के लिए बैठा होगा, खरीदेगा सस्ते रेट में, जब कोई डिस्काउंट पे बेचेगा तो। अक्सर क्या होता है मार्केट में डिस्काउंटेड प्राइस होती है, कई बार डिस्काउंट किया जाता है, डिस्काउंट दिया जाता है, जो कि नया निवेशक इसमें आए और दोबारा फिर वहाँ से चलने की प्रयास करें। तो हमने इस पार्ट को समझा, भीड़ को देखा बाकी दुकानों से।
अब यह देखिए यहाँ पे कंपनी ने पिछले पाँच साल में अच्छी खासी जंप पाँच पाँच सौ परसेंट के आसपास की अपने निवेशकों को फ़ायदा दे चुका है और ऐसे ही फ़ायदा इनको लगातार बनती नजर आए, चाहे छः महीने की चार्ट की देखें या पिछले एक महीना में थोड़ा सा लगातार इसमें थोड़ा सा सेंटिमेंटल कुछ ख़राब चल रहा था, लेकिन बेस इन्होंने एक लंबी बेस बनाई और बेस के बाद आकलन करके देखिए इनकी प्राइस कहाँ पे थी, बाईस रुपये के आसपास थी और यहाँ से लेकर के इनकी प्राइस कहाँ पे पहुँची, चौबीस में, मतलब ये पच्चीस मान लेते हैं, बाईस से दस परसेंट से ज़्यादा करीब बारह परसेंट के आसपास की उछाल यहाँ से लेकर के यहाँ तक उन्होंने क्रिएट किया, जिसको कहते हैं स्विंग। और यही ये स्विंग वाली पोजीशन बनी है, जब गिरती है तो स्लिप स्लिप वाली पोजीशन बनी है, जब चली है तो स्विंग वाली पोजीशन बनी है और मार्केट कैप काफ़ी छोटा रहा कंपनी का लोग को लेकर के। बी केयरफुल, बी अवेयर, मतलब छोटी कंपनी को लेकर के खास करके मैं बात करता हूँ। दोस्तों मैं कोई रिकमेंडेशन या एडवाइस नहीं देता हूँ किसी कंपनी को लेकर, I am completely as a learner part and किसी भी स्टॉक को लेकर, किसी प्रोडक्ट को लेकर हम लर्न करने का प्रयास ज़्यादा प्रयास करता हूँ, जो कि फार्मास्यूटिकल कंपनी रही थी इसके बारे में हमने जाना, समझा और समझने का प्रयास रहा। तब तक के लिए thank you so much for. अगले वीडियो में मिलेंगे जहाँ पे हम कुछ नई कंसेप्ट के साथ नई लर्निंग्स पॉइंट ऑफ व्यू से और साथ में कुछ नई कंपनी की डेटा को लेकर के हाजिर होंगे। तब तक के लिए सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए और मस्त रहिए। गोल्डन रूल की तरफ चर्चा कर लेते हैं। गोल्डन रूल ये कहता है तो आपकी मार्केट में मोटिव्स क्या हैं। आप जब भी इंटर कर रहे हैं, इंटर के टाइम पे या एग्जिट के टाइम पे, इंटर एग्जिट कब होता है, जब आप इस एक निचले लेवल पे बॉटम पे लेते हैं और एक पिक पे बेचते हैं। और ऐसा नहीं कि ये सब के सब ऐसा होता है, आप देखिए यदि ऐसा होता तो सब के सब हाथ पे हाथ धरे बैठे होते, फिर यहाँ पे सेंटिमेंटल नहीं चलता। यहाँ मार्केट में काफ़ी सारे निवेशक होते हैं जो उसको हमेशा कोई ना कोई बेचता है, कोई ना कोई खरीदता है। तो गोल्डन रूल ये कहता है जो आपकी टारगेट क्या कहती है, टारगेट में क्या आपकी टर्म है या आपकी ग्रो है, दोनों को हाइब्रिड बनाइए पहले। इसके साथ माइंड में एक आपकी रिस्क फैक्टर को रखना जरूरी है, जिसको कहते हैं एसएल। आपकी यदि रिस्क फैक्टर दस परसेंट की है और आप चाहते हैं चालीस परसेंट अर्न करने के लिए, उसमें से यदि तीस परसेंट भी अर्न करता है और रिस्क फैक्टर के बेसिस पे, तो आपको निकलना चाहिए, करना चाहिए। इसलिए Stock Market में काफ़ी सारे पैसेज भी हैं और यहाँ पे देखा गया यदि हम एक कंपेयर कर लें मार्केट की एक चीज़ से तो आपको समझ में आएगा कि Stock Market में कितने पैसे हैं, वो आपको अंदाज़ा लगेगा। ये देखिए मैं सिंपल लेता हूँ, यदि मार्केट में बाकी सेंसेक्स की तरफ और आप एक एफडी की तरफ कंपेयर करके देखिए, एफडी आपको एक साल में कितना पैसा बना के देगा, आठ परसेंट, ये देगा चौदह परसेंट। तीन साल में कितना देता है एफडी, तो पच्चीस परसेंट का, ये दे देगा कितना का, चार सौ परसेंट। ये डिफरेंस है, वहाँ पे आपकी रिस्क नहीं है, यहाँ पे रिस्क फैक्टर के साथ आपको पैसे भी बनते नजर आते हैं, जिसका नाम था veerhealth care ltd। आज की लर्निंग में हमने इसको जाना, समझा। और दोस्तों आपकी लाइक्स, शेयर और कमेंट्स हमारे लिए काफ़ी वैल्यूएबल्स होती है। आपकी कमेंट्स, हमारे फीडबैक्स, या आप अपने फीडबैक्स को, हमारे कमेंट्स को हम कॉलम के अंदर मेंशन कर सकते हैं। तब तक के लिए thank you so much for.